बल आघूर्ण और जडत्व आघूर्ण में क्या संबंध है? क्लास इलेवेंथ फिजिक्स घूर्णी गति rotational motion के अंतर्गत आज हम इस क्वेश्चन को देखेंगे। देखिए, यहाँ पर हमको एक ये दृढ़ पिंड दिखाई दे रहा है। ये एक रिजिड बॉडी या दृढ़ पिंड है जो ये जो अक्ष आपको दिखाई दे रही है एक्स वाई अक्ष, इस अक्ष के परितः ये घूर्णन करने में सक्षम है। ठीक है, क्या कहा हमने कि ये एक दृढ़ वस्तु या दृढ़ पिंड है और ये इस घूर्णन अक्ष जो कि यहाँ एक्स वाई दिखाई दे रही है, इस घूर्णन अक्ष के परितः घूर्णन करने में सक्षम है। तो जब इस पर एक इस वस्तु के ऊपर जब एक torque लगाया जाता है या बलाघूर्ण लगाया जाता है तो इस वस्तु में क्या होगा? हमें पता है कि बल लगाने पर त्वरण उत्पन्न होता है और बल आघूर्ण की जब हम बात करते हैं तो हम कहते हैं कोणीय त्वरण उत्पन्न होता है। तो हमने जो बात की वो ये है कि हमारे पास में एक दृढ़ वस्तु है और ये दृढ़ वस्तु जो है वो एक्स वाई अक्ष के परितः कोणीय वेग ओमेगा से घूर्णन गति कर रही है। हमने कहा कि जब इस पर एक बलाघूर्ण टो लगाते हैं तो इसमें कोणीय त्वरण अल्फा उत्पन्न होता है। अब हमें पता है कि ये जो पिंड है या ये जो वस्तु है ये असंख्य कणों से मिलकर बनी है। देखिए, मैंने यहाँ छोटे-छोटे कणों के रूप में इसको बताया है और इन कणों के जो द्रव्यमान है ये M one, M two, M three, ठीक है, ऐसे बताए हैं। और इनकी जो घूर्णन अक्ष है, ये देखिए ये घूर्णन अक्ष है, तो घूर्णन अक्ष से एम वन द्रव्यमान के कण की दूरी आर वन है, एम टू द्रव्यमान के कण की दूरी are to है, एम थ्री द्रव्यमान के कण की दूरी आर थ्री है। तो अब हमने कहा कि भाई पिंड के सभी कणों का कोणीय त्वरण तो समान हो गया, ठीक है, कोणीय त्वरण समान हो गया, क्योंकि हमने कहा कि ये पिंड जो है एक समान कोणीय वेग ओमेगा से घूम रहा है, तो जो हर एक कण है उसका कोणीय त्वरण क्या होगा, वो अल्फा हो जाएगा, मतलब वो भी क्या है, समान है। परंतु यहाँ एक बात महत्वपूर्ण है कि घूर्णन अक्ष से ये जो दूरियाँ हैं ये हर एक कण की क्या है, अलग-अलग है। तो फिर इन कणों का रेखीय त्वरण क्या होगा, अलग-अलग होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि जो रेखीय त्वरण होता है वो क्या होता है, ये दूरियों के ऊपर डिपेंड करता है। तो फिर दूरियाँ अगर अलग-अलग है तो फिर सभी कणों का रेखीय त्वरण क्या होगा, अलग-अलग होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब हमको क्या करना चाहिए ऐसे समय में कि किसी एक कण को ले लेना चाहिए और उस एक कण के बारे में पूरी बात निकाल लेना चाहिए, उसके बाद में फिर सारे कणों के लिए इसी प्रकार से हम लिख देंगे। जैसे मान लीजिए हम कहते हैं कि घूर्णन अक्ष से आर वन दूरी पर एक एम वन द्रव्यमान का कण है, ठीक है, और उसका रेखीय त्वरण ए वन है, क्योंकि हमने कहा रेखीय त्वरण अलग-अलग होते हैं, तो उसका रेखीय त्वरण हमने मान लिया ए वन। तो अब न्यूटन की गति का दूसरा नियम क्या कहता है, एफ बराबर एम ए। तो इस एम वन द्रव्यमान के कण पर क्या होगा, बल कितना लगेगा, चलिए इसको चेक करते हैं। सपोज इस पर बल लग रहा है एफ वन, तो ये जो बल होगा इस बल का मान क्या होगा, F one is equal to M one A one. देखिए F is equal to M A होता है, तो F one is equal to हो गया एम वन ए वन। ठीक है, क्या कहा हमने कि एम वन द्रव्यमान के कण पर बल हुआ F one is equal to M one A one. ठीक है, F is equal to M A से, ये न्यूटन की गति के दूसरे नियम से। और मैंने अभी कहा कि हम एक कण के बारे में बात करेंगे अभी और उसी से फिर हम सबके लिए निकाल लेंगे। तो चलिए अब ये F one is equal to हो गया एम वन और ये ए वन। तो ए क्या है, अभी हमने बात की थी कि ये जो ए है क्या है, कौन सा त्वरण है, ये रेखीय त्वरण है। ठीक है, और कोणीय त्वरण कौन है, अल्फा। ठीक है, हमने कहा कोणीय त्वरण तो सबका समान है, तो यहाँ आपने अल्फा लिख दिया, अल्फा वन लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि इस पिंड में कोणीय त्वरण अल्फा उत्पन्न हुआ है और वो सभी कणों के लिए क्या है, समान है, तो यहाँ अल्फा लिख दिया। लेकिन हमने अभी ये बात की थी कि चूंकि घूर्णन अक्ष से दूरियां अलग अलग हैं तो रेखी तो घूर्णन अक्ष से दूरियां अलग अलग होने से रेखीय त्वरण अलग अलग है, इसलिए यहाँ आपने ए वन लिखा। और जो रेखीय त्वरण होता है वो होता है कोणीय त्वरण और घूर्णन अक्ष से दूरी का गुणा। तो कोणीय त्वरण कौन है, अल्फा है, और घूर्णन अक्ष से इसकी दूरी कितनी है, आर वन है, तो ये हो गया अल्फा आर वन. ठीक है, तो F one is equal to हो गया M one alpha R one. ठीक है, क्या कहा हमने कि जो रेखीय त्वरण है वो क्या है, ए इज इक्वल टू होता है कोणीय त्वरण अल्फा गुणित घूर्णन अक्ष से दूरी आर के गुणा के बराबर। तो अल्फा आर लिखना था हमको ए के प्लेस पर, तो ए वन के प्लेस पर हम लिख देंगे अल्फा आर वन, क्योंकि अल्फा तो बदला नहीं है, दूरी बदली है, इसीलिए ये बदला है। इसके बदलने से मतलब घूर्णन अक्ष से दूरी बदलने के कारण ये बदला है, ये समान है। ठीक है ना, क्लियर हुआ मेरे ख्याल से। तो एम वन द्रव्यमान के कण पर हमने बल निकाल लिया F one is equal to M one alpha R one. आगे बढ़ते हैं, अब हम इस कण का घूर्णन अक्ष के सापेक्ष बल आघूर्ण निकालते हैं, क्योंकि हमें तो रिलेशन बल आघूर्ण के साथ निकालना है, है ना, बल आघूर्ण और जड़त्व आघूर्ण का। तो फिर हम बल आघूर्ण निकालेंगे और हमें पता है कि जो बल आघूर्ण होता है, जैसे जैसे अब मान लीजिए इस कण का घूर्णन अक्ष के परितः बल आघूर्ण निकालना है, ठीक है, तो इस कण का बल आघूर्ण निकालना है, तो बल आघूर्ण क्या होता है, बल बल गुणा बल की क्रिया रेखा की घूर्णन अक्ष से लंबवत दूरी। तो बल क्या है, यहाँ सपोज इस पर बल कितना लगाया था हमने, एफ वन लगाया था, और जो बल की क्रिया रेखा की घूर्णन अक्ष से दूरी इसकी कितनी हो गई, आर वन हो गई। तो जो इस कण का घूर्णन अक्ष के सापेक्ष बल आघूर्ण होगा वो टो इज इक्वल टू होगा एफ वन आर वन. अब हमारे पास एफ वन का मान है, उसको रख दीजिए। तो ये देखिए tau one is equal to F one R one, तो टो वन की वैल्यू क्या हुई, एफ वन के प्लेस पर M one alpha R one जो भी हमने निकाला था, और इंटू आर वन हो गया। ठीक है, ये आर वन तो ये हो ही रहा है और ये एफ वन का मान लिख दिया। चलिए अब देखिए दो आर वन हो गए तो आर वन का स्क्वायर हो जाएगा, ये गुणा में है ना, तो tau one is equal to हो जाएगा M one alpha R one square. ये मैंने अभी कहा था कि एक कण का घूर्णन अक्ष के सापेक्ष आप बल आघूर्ण निकाल लीजिए, फिर आप सारे कणों का इसी तरीके से लिख पाएंगे। तो हमें ये बात समझ में आई कि जब भी हमको बल आघूर्ण और जड़त्व आघूर्ण में रिलेशन लेना हो तो पहले हमको क्या करना चाहिए, बल निकालना चाहिए और बल निकाल कर फिर बल आघूर्ण निकाल लेना चाहिए। और वो किसके लिए निकालना चाहिए, एक कण के लिए निकालना चाहिए। तो एक कण के लिए घूर्णन अक्ष के सापेक्ष बल आघूर्ण निकल गया, तो इसी प्रकार हम कह देंगे कि प्रत्येक कण पर लगने वाले बल आघूर्ण की गणना कर लेंगे। अब कैसे करेंगे कि इस पूरे पिंड में कोणीय त्वरण जो उत्पन्न हुआ वो कितना हुआ, अल्फा हुआ, उसके लिए कितना बलाघूर्ण लगा, तो सारे जो बलाघूर्ण हैं एक एक कण के बलाघूर्ण है ना, एक एक कण का घूर्णन अक्ष के सापेक्ष बलाघूर्ण जो है वो सब जोड़ लीजिए। जैसे एम वन द्रव्यमान के कण का कण के लिए टो वन हो जाएगा, एम टू द्रव्यमान के कण के लिए टो टू हो जाएगा, एम थ्री द्रव्यमान के कण के लिए टो थ्री हो जाएगा, और प्लस डैश डैश कर दीजिए। अब वैल्यू ऐसे ही पुट करना, देखिए ये टो वन की वैल्यू है, ये यहाँ रख दीजिए। अब टो टू की वैल्यू लिख लेंगे तो यहाँ वन वन जहाँ लिखा है वहाँ टू टू लिख दीजिएगा, थ्री के लिए जहाँ वन लिखा है वहाँ थ्री लिख दीजिएगा। तो बिल्कुल सेम इसकी नकल करते हुए आपको चलना है। तो ये हो गया M one alpha R one square plus M two alpha R two square plus M three alpha R three square plus dash dash dash. ये हो गया आपका बल आघूर्ण, ठीक है। अब इसका रिलेशन किससे लाना है, जड़त्व आघूर्ण से। Don't worry, अभी आ जाएगा। देखिए यहाँ जो कॉमन है उसको देख लीजिए, अल्फा कॉमन है, इसको बाहर ले लीजिए। तो ये हो जाएगा tau is equal to alpha common M one R one square plus M two R three square plus M three R three square plus dash dash. अब आप ध्यान से देखिए, M one R one square plus M two R two square plus M three R three square plus dash dash dash, ये क्या है, ये सिग्मा एम आर स्क्वायर है। और सिग्मा एम आर स्क्वायर क्या होता है, जड़त्व आघूर्ण होता है। तो ये आपका घूर्णन अक्ष के सापेक्ष जो है जड़त्व आघूर्ण बन जाएगा। तो इस तरीके से आप टो इज इक्वल टू लिख सकते हैं। ये देखिए अल्फा लिखी दिया आपने और ये हो गया सिग्मा एम आर स्क्वायर, और सिग्मा एम आर स्क्वायर जो है घूर्णन अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण, जिसको हम आई से व्यक्त करते हैं, तो टो इज इक्वल टू हो गया अल्फा इंटू आई, ठीक है। अब देखिए रिलेशन देखिए, ये बल आघूर्ण और ये जड़त्व आघूर्ण, इन दोनों में संबंध हो गया। और किसके साथ, किसके, किसकी मदद से हुआ है, कोणीय त्वरण की मदद से हुआ। तो संबंध हमारा क्या निकल कर आया, संबंध हमारा निकल के आया कि बल आघूर्ण बराबर कोणीय त्वरण गुणा घूर्णन अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण। धन्यवाद।